आज राज्य के जो महामहिम है उनसे हम सब लोग मिले थे और उनसे हम लोगों ने मांग की है, जो लड़ाई हम लोग 2015 से लड़ाई लड़ रहे हैं। हमारे पार्टी के छः विधायकों को भारतीय जनता पार्टी में अपने पल्ले में उन्होंने कर रखा है। उस समय से हम लोग ये बार बार कह रहे हैं कि भाई पैसे और पद के प्रलोभन दे करके हमारी पार्टी के विधायकों को मिलाया गया और उसको लेकर के विधानसभा अध्यक्ष को भी लिखित में हम लोगों ने दिया और अदालत हाईकोर्ट में भी हम लोगों ने केस फाइल किए हुए हैं और ये मामला उस वक्त से चल रहा है। आज हम सब लोगों के पास जो एक दस्तावेज मिला है, उस दस्तावेज में उस समय के भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष को एक पत्र लिखा है। हम उस पत्र की कंटेंट को हम पढ़ करके हम यहाँ सुना देना चाहेंगे। रविंद्र राय जी ने पत्र लिखते हैं 19 एक 2015 को, आदरणीय अध्यक्ष महोदय, माननीय त्रिवेंद्र सिंह जी के आदेशानुसार भाजपा में आने वाले झाबीमो विधायक श्री गणेश गंजू नगद दो करोड़, श्री सुनील सिंह के द्वारा राकेश प्रसाद जी के निगरानी में, श्री रणधीर कुमार सिंह दो करोड़ रुपया महेश पोद्दार जी के द्वारा श्री दीपक प्रकाश की निगरानी में, श्री नवीन जायसवाल नगद दो करोड़ रुपया चंदेश्वर प्रसाद सिंह के द्वारा श्री दीपक कुमार वर्मा के निगरानी में, श्री अमर कुमार बावरी एक करोड़ रुपया विरंची नारायण के द्वारा श्री संजय सेठ की निगरानी में, श्री आलोक कुमार चौरसिया दो करोड़ रुपया श्री अनंत ओझा के द्वारा श्रीमती उषा पांडे की निगरानी में, श्री जानकी प्रसाद यादव दो करोड़ रुपया श्री रघुवर दास जो राज्य के मुख्यमंत्री उनके द्वारा श्री राजेंद्र सिंह के निगरानी में। वो लिखते हैं कि उपलब्ध ग्यारह करोड़ रुपया की सारे पर्ची, मैंने क्या कहते हैं, पावती प्राप्ति पर्ची मुख्यमंत्री को सौंप दिया गया है और शेष राशि छब्बीस छत्तीस माह के बाद खुद राज्य के मुख्यमंत्री उन लोगों को उपलब्ध कराएंगे, ये जिम्मेवारी उन्होंने खुद लिया है। इस आशय के पत्र उन्होंने राष्ट्रीय अध्यक्ष को लिखा। इस पत्र को लेकर के आज हम लोग राज्य के मुख्यमंत्री से, राज्यपाल से हम लोग मिले और उनसे हम लोगों ने मांग की है कि पहला तो इन जो लोग इस लेन देन में जुड़े हुए हैं उन लोगों के ऊपर पहले तो एफ I R, जिसकी मामला विधानसभा में, चूँकि मामला ये गंभीर है और उसमें राज्य के मुख्यमंत्री मुख्य रूप से इन्वॉल्व है, इसलिए राज्य के मुख्यमंत्री को वो बर्खास्त करें। और चौथा हम लोगों की मांग है पूरे मामले की जांच सीबीआई से कराई जाए। इन मांगों को लेकर के हम सब लोग आज राज्य के राज्यपाल से हम लोग मुलाकात किए।
हाँ ढाई मिनट में तो बोल ही देंगे सर हमको लग रहा है।
मैंने कहाँ से बोलना है ये?
एक।
आप।